जनपत हरिद्वार के खानपुर शेत्व में लंड़ोरा नगर पंचायत के सफाई करमचारी अपनी मांगो को लेकर हड़ताल पर चले गए इसके साथ ही सफाई करमचारीों ने कार्याले पर तालाबंदी भी कर दी है बतादे कि लंडोरा नगर पंचायत में 25 सफाई कर्मी आउट 113 समविदा पर काम करते हैं इसके साथ ही कुछ लोग तो वर्ष 1995 से समविदा पर काम कर रहे हैं लेकिन अभी तक उन्हें नियमित नहीं किया गया वहीं सफाई कर्मियों का कहना है कि सभी करमचारियों से 10 से 15 रुपए मासिक वेतन पर काम कराया जाता है जिसके चलते सफाई कर्मी अपने बच्चों को ठीक से शिक्षक रहन भी नहीं करा पा रहे हैं इनी सब समस्यां को लेकर सफाई कर्मियों ने मांग करते हुए कहा कि डॉक्टर ललित मोहन कमिटी की सिफारिश लागू करके साथ सम्विदा कर्मियों को रेगुलर किया जाए और ठेका प्रता करमचारियों को सम्विदा पर रखा जाए इसके तहत ही सफाई कर्मियों का कहना है कि जब तक उनकी मांगे नहीं मानी जाती तब तक अनिश्वित काल के लिए हरताल जावी रहेगी। को सिक्सित ना कर सके और आगज उन्दाइना कर सके जो कि सथेक्या करमचारी के तनका वह दस बारा हजार पंद्राजार तक है उसमा आदमी खाऊगा क्या और बच्चों को पढ़ाएगा क्या सरकार की जो मंसा है सफ़ाय करमचारियों को बिल्कुल निच्च कचोल कुचलने क कि हम चाहते हैं कि डाक्टर मोहन रहाल की जो कमेटी सिफार से लागू किये जाए जो हमारी मांगे उनको पुरा किया जाए मुद्धे हमारे है उन्नीस से पिचारण में तक के भी हां सिम्धा करमचारी है आई तक 869 में रहेगे अभी 22 22 तारीक में कोट की डबल बैंच का भैसल आया उस पर भी कोई जियो जारी नहीं हुआ उसकर सिरी दामी जी की तरफ से के भाई कोई आज आज तक कोई आथवासन नहीं मिला के भाई नपके करें नहीं करें अभी तक कोई बात सुनवाई नहीं हो रही हम 1925 में से हैं जी यहां हाजी सिम्धा करमचारी है और प कर दो